इस्तिमाल करते हैं, फिर भूल जाते हैं, और फिर जब नहीं चुनाओ आते हैं, तो आप फिर उनके सामने आ जाते हैं। खुद प्रियंगा गांदी ने यूपी के चुनाओं में ये कहा हैं, लेटरस्ट हैं उनकाड़ा हैं, और जब बरसाद आता हैं, तो हम निकल पढ़ते हैं, मेधकों की तरहें, वोट मांगने के लिए, तो ये खुद उनकी जो करेक्टरिस्टिक एक फीचर है कॉंग्रेस का, खुद बयान करती हैं, और लोगों ने यूपी को उठा के पटक दिया कॉंग्रेस को, पैटालिस साल से ये पार्टी कमिल नाड़ों से निकल चुकी, छटीस सालों से पश्चिन बंगान से निकल चुकी है, यूपी बिहार में बीज़ बीस सालों से इनकी उम्मीद नहीं ह जरूर यकीनन कोई वज़े तो है कि ये पार्टी को इतने सालों से लोगोंने बार बिठा दिया, साज साल हो गए, पैसज साल हो गए देश को आज़ात, मैं समझती हूँ कि तक्रीबन पात साल पहले तक आख बंकर के हर मुसल्मान कॉंग्रेस को वोट करता था, करता था कि नहीं भए, हम आख मन करके ये करते थे कि नहीं भई पंजे को वोट देना है, गायव अच्छाडा को वोट देना है, ये एक पैटन रही थी मुसल्मानों की, इस तरह भ्रम्मे रखेते हमें, लेकिन आज आज आप देखिए, साट साल आपके वोट लेने के बाद भी, आप पाकी फिनेंशिल, सोशल एकोनोमिकल कंडिशन को आप देख लीजिए, आपके बच्चों के रोज़दार के उपर्चिनीटी को आप देख लीजिए, आपकी सिक्षन की विवस्था को देख लीजिए, आपके सरकार की सिस्टेम में है, दो परसन मुसल्मान भी नहीं है, ग आपके साथ साल तक होती है, लेकिन आपको गरीब पिछरा हुआ रखा, हाली में कांडिस पाटिये गया चिलाती थी, जिसमें एक बज़रुक गरीग कंजोर मुसल्मान की उस अपनी बेटी को लेकर के आफिस में जाता है के वल फॉर्म मांगने लोन के लिए, साथ सालों के बाद उन्होंने मुसल्मान का तिक्चर कैसे बनाया है, गरीग, कंजोर, भूक मरा, अनपड़, और उसकी बेटी दरदर गटकती है फोर्म लेने के लिए केवल लोन चाहिए उन्हें, ये परिस्तिती अगर मुसल्मान की की है, तो केवल और केवल कॉंगरेस पार्टी ने क इसके विप्रित में आपको दूसरा दिक्चर दिखाना चाहती है, मैंने ये सारा स्टडी किया और गुज़ात सरकार को भी बहुत नस्दीद से स्टडी किया, जो स्कीम के इंगरा बनाती है, वो हर स्कीम जाती, पाती, धर्म के आधार पे बनाती है, मुसल्मानों के लिए ये स्कीम, आदिवाजियों के लिए ये स्कीम, OBC के लिए ये स्कीम, वो जाती आधार इस स्कीम बनाती है, और जब वो स्कीम में गल्पी से आपके गाउं तक पहुची भी अफ़ल तो वो पहुचती नहीं उनकी स्कीम, गाउं गादी खुद कहते हैं, कि अगर हम एक रु पहुची भी आपको, तो एक ही महले में बच्चे और जवान ये चर्चा करेंगे, कि भाई ये स्कीम तो मेरे लिए है, मुसल्मान बच्चा होगा तो वो कहेगा कि यार मैं तो मुसल्मान हूँ, इसलिए मैं OBC की स्कीम में नहीं आ सकता, शेडूल कास्ट होगा, वो कहेग ये और मेरे लिए तो अलग किसम की स्कीम है, तो ये बातने वाली राजनिती और स्कीम बनाते, योजनाय बनाते, जब कि नरेंद्र मोदी जी का मैंने सीखा और देखा, कि वो पूरे लागे के हिसाब से स्कीम बनाते, अगर आप दरिया किनारे रहते हैं, तो सागर तमाम सोला सो किलो मीटर, सोला हाजार किलो मीटर की जो भी हमारी बॉर्डर है, सब के लिए एक स्कीम है, उसमें मुसल्मान गाओं भी आ जाते हैं, उसमें आदिवासी विलेजिस आ जाते हैं, उसमें ट्राइबी विलेजिस आ जाते हैं, हर किसन की लोगों के लिए एक ही स महिलाओं के स्वास्त की स्कीम है, 108 की स्कीम है, कभी आपने देखा है कि जाती पाती के आधार पर 108 आती है, नहीं, वो सारे 6 करोड गुजरातियों के लिए हैं, तो मैं इस स्कीम को कई जाधा दहतर समझती हूँ, जो कि जातपात के आधार पर नहीं है, और हमें बाटने वाल गुजरात पर 35 साले तक कॉंग्रेस ने राज किया और कॉंग्रेस के सियम हुआ करते थे मुसल्मान को कभी ये हक नहीं मिला कि वो जिला पंचायद, तालूका पंचायद या काउंसिलर में बढ़ चड़ के भाग ले केवल और केमिल नरेंद्र मोडी जी ने 200 पर पर चुनाव जिता की भारतिय जन्ता पार्टी के टिकेट पर मुसल्मानों का दिराजमान किया है, ये परिसिती कभी कॉंग्रेस की सरकार में नहींती रेकॉर्ड उठा के देख लीजिए मुसल्मानों को गवर्रिंग सिस्टेम और मेंस्ट्रीम बे लाए हैं नरेंद्र मोडी जी इसके अलावा आप हज कमीटी की रिपोर्ट को देख लेजिए आप वकफ बोर्ड को देख लेजिए, कॉंग्रेस की सरकारों ने कभी पढ़ भी नहीं मेरे थे, खाली पढ़े थे ये, जो बोर्ड उएंग को खाली रखा था कॉंग्रेस में भालती और जनका पाथी ने इन गोर्ड के मुसल्मानों की भर्ती की और केवल भर्ती नहीं की, उसको कॉर्परेशन का दरजा दिया और कॉर्परेशन का दरजा देना होता है, जादा फंट्स और जादा एग्जीक्यूटिव पावर्स देना, ताकि आपके हज के मसले होगे, आपके वकफ बोर्ड को रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगे, वो तरजी से सॉल्व हो सके तो ये बात जो मैंने स्टेडी की, और नरेंद्र मोगी जी से मुझे अपॉइंट्मेंट बिला, मैं उसे मुली, मेरा ये इडादा नहीं था कि मैं कॉंग्रेस को फॉरण छोड़ दूए, लेकिन रकीम मानी, पाच मिनिट के अपॉइंट्मेंट, 55 मिनिट तक्रीमें एक हंता चली, और उसी वक्त मैंने फैसिया ले लिया, कि मुझे इस सरकार के लिए काम करना है, और बड़े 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 पक जो दिये था, मैं पटन साब दे, उसका रेजिगनेशन मैंना उनको फैक्स कर दिये, तो भाईयों बेलों, मैं आपको ये पताना चाहती हूँ, क अगर कहीं भी है, तो वो वाग्रा में है, अगर सबसे ज़्यादा कही है, तो वो वाग्रा में होना चाहिए, तो वो वाग्रा में होना चाहिए, सबसे ज़्यादा इनकोरा में अगर इसी के मिलना चाहिए, सबसे ज़्यान ये नोज़नों के रोज़गार मिलना चाहिए, वो वाग्रा के नौजवाने के मिलना चाहिए लेकिन पिक्चर ऐसा नहीं है आप और मैं भी जानते हैं मैं जब से वाग्रा के दोरे पर हूँ लगातार मैंने हर गाओं में नभी बोकल से बात की है कि बोई आपकी नौकरी रोजी रोटी का किया है हम आई टीएई हैं लेकिन हमें कोई नौकरी नहीं देता अगर देते हैं तो कौंट्राट पर देते हैं और क्यों छोड़ देते हैं अगर कहीं गए तो भिले एकस्पिरि्स लाओ अगर हम काम निकरेंगे तो हमारे पास एकस्पिरिएस कहां से होता ये जो प्राब्लम है भाईयों बैलों, इस पर कॉंग्रेस की कदी नहीं जाती है और कभी हुझे हमेले आपको पूछेंगे नहीं किया आपकी रोजगार की क्या प्राब्लम है क्यों कि उनको केवल अपनी तरक्की चाहिए, वो सेवा के नाते से राजमिती में नहीं आया है उनको अपने मुठी बर लोग और अपनी तरक्की थ्यार है लेकिन आपको विश्वास दिलाते हैं कि नरेना मोदी जी सचमुछ बागरा का दिकास चाहते है वो चाहते हैं कि सारी स्कीन, सारी इंडस्ट्रिस का फायदा, 80% जो लोकल इंप्लॉइमेंट की स्कीन है, जो योजना है, वो आप लोगों तक पहुँचे और मैं एक माधियम बन कर आएंगी और अरून सीजी को तक्रीमां 20 सालों से में चानती है को एपरेटिव सोसाइटिज में वो ने काम किया है, बैंक में काम किया है, डिरेक्टर है, वो APMC के चैर्मेन में और जाहर जिवन में हैं और मैं पत्रकार थी, इसलिए मैं उनको जानती हूं कि उनका जो सभाव है वो एक committed सभाव है वो भेद भाव, मीती, गरीब, अमीद देख के आपकी मदद नहीं करेंगे अगर आप आएं उनके घर पर आपके जाईज सारे पेपर है आपके बच्चे का हग बनता है तो वो जरूर आपकी मदद करेंगे विकास के लिए जो भी ओजनाए नरेंग्र मुदी जी या गुजात सरकार निकालती है दिला भेदाओ के निकालती है यह मुस्लिम गाओं यह तो नहीं देना ऐसा हर्गीस नहीं कहते है और अगर ऐसा कहते है तो हम जूड़ते भी ने उनकी पार्टी से समझ लीजिए इसलिए वो सौनो साथ सोलो निकास का जो फॉर्मिला है उसमें जो भी स्कीम आती है पैसा आपके गाओं के लिए आता है कहीं कॉंग्रेस के हमिले वो आप तक पहुचने नहीं देखे अगर आपके पास बहुत के जनता पाड़ी का हमिले है और ऐसा हमिले है कि जिसको आप जानते हैं समय ने जिसको पर्खा है तो वो पैसा आपके गाओं तक पहुचाने में इमानदारी से मदद करेगा मेरी अपी है कि पन्दह साल का वाक्त बहुत लंगा होता है किसी को मौका देने के लिए ओपके बच्चों को कभी कोई साल दो साल पी मौका नहीं देगा लेकिन आपने तो उनको पन्दह साल का मोका दिया राजियमीपी करने के लिए अब वक्त आ चुका है कि उनको इस गाउं से और इस गाउं से और इस वागरा को शिटूनसी से बाहर निकाल दीज़े एक मौका दीजिए भारती एजन्ता पार्टी और आज इस मंच पर अगर मैं मौझूद हो तो मैं अपनी भी जिम्मेदारी समझती हूँ कि अगर नौजवानों को रोजगारी में कहीं मैं मदद कर पाई तो मुझे भी खुशी होगी खुदा को मर के मुझ दिखाना है तो एक दो बाते कह सकूंगी कि भी मैंने नेकी के काम किये इस दुनिया में इसलिए मैं की पुटी मांदाई से आपनों के साथ रहंगी मैं जादा वक्त नहीं लूँगी क्योंकि बड़े-बड़े नेता बैठे है शाहत अतली साब को मैं सुनना बहुत पसंद करती हूँ अरूंसी जी है, मनहर जी है इंशाल्ला आती जाओंगी और आपनों को से बातचीद करती रहूंगी आज की लिए बस शायद इतना ही काफी है वालेकम असलाव